तो आज हम बात करते हैं कि इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन स्ट्रेटजी क्या है, वहाँ पे उसके क्या इसके बैड इम्पैक्ट्स थे, क्या इसके गुड इम्पैक्ट्स थे, उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो इस इस लेक्चर में हम इस चैप्टर को हम कंप्लीट कर देंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्या है आपका import substitution strategy. It is also called as inward looking trade strategy. तो इसको इनवर्ड लुकिंग ट्रेड स्ट्रेटजी वहाँ पे बोला गया है। तो इनवर्ड लुकिंग इसलिए बोला गया क्योंकि हमने खुद की इंडस्ट्री में ही, खुद की जो डोमेस्टिक कंट्री में ही अपनी इंडस्ट्री को वहाँ पे सेटअप करना है। मीन्स हमने हमने अब हमने क्या करना है, जो इम्पोर्ट्स करवा रहे थे हम बाहर कंट्री से इम्पोर्ट करवा रहे थे उसको हमने सब्सटीट्यूट कर दिया, मीन्स उसको हमने बंद कर दिया, वहाँ पे सब्सटीट्यूट ढूंढ रहे हैं उसका। मीन्स अब हम खुद की कंट्री में ही उस प्रोडक्ट्स को बनाएंगे और वहाँ पे उसको सेल करेंगे। ठीक है, तो इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन स्ट्रेटजी तो आपको क्लियर है कि हमने खुद की कंट्री में, खुद की कंट्री में इंडस्ट्री को सेटअप करना है और खुद की कंट्री में हमारी जो डिमांड है, जो सप्लाई है, उसको वहाँ पे कंप्लीट करेंगे। देखिए क्या है यहाँ पे, फर्स्ट क्या है आपका domestic production. Domestic production means हम डोमेस्टिक हमारी खुद की कंट्री में वहाँ पे प्रोडक्शन करेंगे। अब खुद की कंट्री में प्रोडक्शन कर रहे हैं तो उससे क्या इंपोर्ट को बंद कर रहे हैं, इंपोर्ट को मीन्स वहाँ पे रिस्ट्रिक्शन लगा दी भी हम अब हम हमारी कंट्री में कोई इंपोर्ट्स वहाँ पे नहीं होंगे। अब ये रिस्ट्रिक्शन लगाने का मीन्स क्या था, मीन्स यही था कि हमारा जो खुद का हैंडीक्राफ्ट था वो ख़त्म हो रहा था, हमारे जो इंपोर्ट्स थे वहाँ पे इंक्रीज, जो हमारा फॉरेन एक्सचेंज था वो ज़्यादा यूटिलाइज हो रहा था। ठीक है, उस फॉरेन एक्सचेंज को बचाने के लिए हमने क्या किया, इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन स्ट्रेटजी को वहाँ पे यूज़ किया। और जो हमारी इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन स्ट्रेटजी थी वो कहाँ कब से लेके मीन्स 1951 से लेके कब तक चली आपकी 1990 तक। ठीक, तो सेकंड पॉइंट क्या है हमारे पास, foreign exchange was to be utilised for development imports. देखिए अब हमारे पास जो फॉरेन एक्सचेंज था, अब हमने इंपोर्ट्स को रिस्ट्रिक्शन कर दिया था, इंपोर्ट्स को बंद कर दिया था, तो हमारे पास जो फॉरेन एक्सचेंज था वो एक लिमिटेड वहाँ पे हो चुका था। ठीक है, अब हम फॉरेन एक्सचेंज जो भी हमारा था वो उसको हम इकोनॉमी यूज़ कर रहे थे, नहीं सिर्फ उन्हीं चीज़ों के लिए यूज़ कर रहे थे जिनके हमारे पास ज़रूरत ज़्यादा है। ठीक है, तो जैसे हम एग्जाम्पल ले सकते हैं इस पेन की। मान लीजिए पहले हम इस पेन को बाहर से इंपोर्ट करवाते थे, मीन्स किसी और कंट्री से इस पेन को मंगवाते थे और उसके बाद इसको खुद की इंडस्ट्री में सेल करते। लेकिन अब हमने क्या किया, इस इंपोर्ट को, इस पेन की इंपोर्ट को बंद कर दिया और खुद की जो डोमेस्टिक कंट्री है उसी में इस पेन की प्रोडक्शन वहाँ पे स्टार्ट की, या इसका सब्सिट्यूट वहाँ पे ढूंढा कि कौन सा इस प्रोडक्ट के सब्सिट्यूट हम इसको यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो इस प्रोडक्ट का सब्सिट्यूट ढूंढ रहे हैं तो वहाँ पे क्या हो रहा है, हम हमें खुद की इंडस्ट्री लगानी है, तो खुद की इंडस्ट्री लगाने के लिए क्या चाहिए, हमें कैपिटल चाहिए, इन्वेस्टमेंट चाहिए, टेक्नोलॉजी चाहिए, काफ़ी चीज़ों की ज़रूरत है। लेकिन हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज इतना नहीं था, तो हमने क्या किया, उस फॉरेन एक्सचेंज को यूटिलाइज कर रहे हैं सिर्फ उन प्रोडक्ट्स के लिए जिनकी हमें इन इस प्रोडक्ट को बनाने की ज़रूरत है। जैसे कि कह सकते हैं प्लांट्स हो गए, ठीक है, मशीनरी होगी, जो डेवलपमेंट के लिए हमारे जो इंपोर्ट्स हैं सिर्फ उन्हीं के लिए हम फॉरेन एक्सचेंज वहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। ठीक है, थर्ड पॉइंट क्या है आपका, economise use of foreign exchange rather than maximise it. और ये एक मेन पॉइंट यहाँ पे क्या है कि हम अपने फॉरेन एक्सचेंज का इकोनॉमी यूज़ कर रहे हैं, मीन्स हम लिमिटेड यूज़ ही कर रहे हैं, जिन कह सकते हैं हम नेसेसिटीज़ के लिए ही वहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। लेकिन हमने क्या करना था, रैदर देन मैक्सिमाइज, हमें वहाँ पे कहाँ पे जो मेन फोकस कहाँ पे करना था, इसको मैक्सिमाइज करने के लिए। मैक्सिमम कैसे होगा, ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट करके। मीन्स हम कह सकते हैं कि यहाँ पे हम इंपोर्ट्स पे तो ध्यान दे रहे हैं, लेकिन एक्सपोर्ट पे हमारा कोई वहाँ पे फोकस नहीं है। हम अपने एक्सपोर्ट को हमने तो हम अपने फॉरेन एक्सचेंज को वहाँ पे इंक्रीज करने के लिए नहीं सोच रहे, हम सिर्फ इतना सोच रहे हैं कि हमें हमारे फॉरेन एक्सचेंज कम ना हो, ठीक है। Economise the use of foreign exchange rather than maximise it. I hope this is clear. And fourth point क्या आपका इंटरनेशनल कंपटीशन, और हमने इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन स्ट्रेटजी को इंक्लूड इसीलिए भी किया था जो हमारी जो इंटरनेशनल कंपटीशन है, मीन्स जो बाहर वाला जो फॉरेन कंपटीशन है, हम उसको प्रोटेक्ट कर सके हमारी कंट्री को, ठीक है। These four points related to the import substitution strategy. देखते हैं फर्स्ट पॉइंट में क्या बोला था, डोमेस्टिक प्रोडक्शन मीन्स खुद की कंट्री में प्रोडक्शन कर रहे हैं, फॉरेन एक्सचेंज को वहाँ पे हम सेव कर रहे हैं। तो सेकंड पॉइंट में foreign exchange utilise for development, सिर्फ सेव कर रहे हैं तो सब वहाँ पे सिर्फ उन्हीं प्रोडक्ट्स के लिए यूज़ कर रहे हैं जिनके लिए हमारी ज़रूरत है, ठीक है। मीन्स प्लांट एंड मशीनरी के लिए कह सकते हैं। Economise use of foreign exchange means foreign exchange का हम इकोनॉमी यूज़ कर रहे हैं रैदर देन मैक्सिमाइज it, हम वहाँ पे मैक्सिमाइज करने के लिए बिल्कुल नहीं वहाँ पे हमने सोचा। फोर्थ पॉइंट क्या है, इंटरनेशनल कॉम्पिटिशन मीन्स हमने अपनी इंडस्ट्री को, हमारे इंडिया को फॉरेन कॉम्पिटिशन से क्या किया, हमने प्रोटेक्ट किया। देखते हैं अब हम इसके गुड इम्पैक्ट्स क्या थे। तो सबसे पहले देखते हैं good impacts of the import substitution strategy. अब देखिए हमारी खुद की कंट्री में इंडस्ट्री लग चुकी है, मीन्स अब हम इंपोर्ट नहीं करवा रहे, बाहर से हमारा जो इंपोर्ट्स है, बाहर से जो गुड्स हैं वहाँ हमारी कंट्री में नहीं आ रही। अब बाहर से नहीं आ रही तो क्या हो रहा है, हमारी खुद की कंट्री वहाँ पे जो इंडस्ट्री को सेटअप कर रही है, खुद इंडस्ट्री सेटअप हो रही है तो इसका मतलब हमारी जीडीपी ग्रोथ वहाँ पे इंक्रीज हो रही है, हमें इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज मिल रही हैं, हमें एम्प्लॉयमेंट मिल रही है वहाँ पे, तो बहुत सारे इसके बेनिफिट्स हो गए इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन स्ट्रेटजी के। देखते हैं फर्स्ट क्या है, high rate of industrial growth. Means हमारी जो इंडस्ट्रियल ग्रोथ है, जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है वहाँ पे बहुत बड़ा ग्रोथ हुआ। जो हमारा जीडीपी था, ठीक है, पहले कितना था आपका 12%, ये इंक्रीज हो कितना हो गया आपका 25%। मीन्स क्या गया, इंडस्ट्रियल सेक्टर का जो जीडीपी में शेयर था वो पहले 12% था, अब कितना हो गया वो 25%, अब मीन्स 1990 में, ठीक है, ये कितना था आपका 1951 का। तो जीडीपी में इंडस्ट्रियल ग्रोथ में वहाँ पे बहुत बड़ा रोल प्ले किया। तो सेकंड पॉइंट क्या है आपका diversification of industrial growth. Means अब हमारे जो इंडस्ट्रियल ग्रोथ में उसमें भी काफ़ी डिवर्सिफिकेशन आई। मीन्स अब, अब हमारे पास नए बहुत सारे प्रोडक्ट्स आ चुके थे जिनमें हम प्रोडक्शन वहाँ पे स्टार्ट कर, कर चुके थे। मीन्स हमारे पास अब लिमिटेड प्रोडक्ट्स नहीं थे कि हमने इन प्रोडक्ट्स की ही वहाँ पे प्रोडक्शन करनी है। हमारे पास बहुत सारी नई वैरायटीज़ आ चुकी थी जिनकी हम इंडिया प्रोडक्शन वहाँ पे करना स्टार्ट कर चुका था। जैसे कि एग्जाम्पल ले सकते हैं, इंजीनियरिंग गुड्स हो गए, कंज्यूमर गुड्स हो गए, बहुत सारे कंज्यूमर वैरायटीज़ होगी, सनराइज इंडस्ट्री होगी, sunrise industry means electronic products हो जो भी आपके वहाँ पे हैं, ठीक है, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री, जो भी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में हमारा वहाँ पे इंडस्ट्रियल वहाँ पे ग्रोथ हो चुका था, ठीक है। थर्ड पॉइंट क्या है, इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज। अब देखिए बाहर का कंपटीशन हमारे पास नहीं है, खुद की कंट्री में डिमांड है, खुद की कंट्री पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है, डिमांड बढ़ रही है। अब डिमांड बढ़ रही है तो इसका मतलब वहाँ पे क्या हमें इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी मिल रही है, हम बहुत सारी इन्वेस्टमेंट वहाँ पे कर सकते हैं, हमारे स्मॉल स्केल इंडस्ट्री लगा सकते हैं, हम एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी दे सकते हैं लोगों को, ठीक है, क्योंकि फॉरेन वहाँ पे कंपटीशन हमारे लिए बिल्कुल ख़त्म कर दिया गया है।
तो ये थे आपके इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन जो स्ट्रेटजी थी उसके गुड इम्पैक्ट्स क्या क्या वहाँ पे गुड इम्पैक्ट, बहुत यहाँ पे जो इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन स्ट्रेटजी था उसका बहुत बड़ा रोल प्ले किया उसने इंडस्ट्रियल ग्रोथ के लिए। तो अब हम देखते हैं इसके बैड इम्पैक्ट्स क्या थे जो इसकी स्ट्रेटजी के। तो फर्स्ट बैड इम्पैक्ट क्या है आपका, growth of inefficient public monopolies. तो growth of inefficient public monopoly का मीन्स क्या है कि वहाँ पे सिर्फ पब्लिक सेक्टर की ही मोनोपोली रह चुकी थी, सिर्फ पब्लिक सेक्टर ही ऐसा था जो इस इंडस्ट्री में ज़्यादा ग्रो कर सकता था, हर सेक्टर में पब्लिक सेक्टर में वहाँ पे इंक्लूड हो चुका था। पब्लिक सेक्टर आ रहा है तो उससे क्या हो रहा है आपका मीन्स वो इतना लिमिटेड वहाँ पे यूज़ हो रहा था, जो इनएफिशिएंट यूज़ हो रहा था वहाँ पे रिसोर्सेज का, ज़्यादा रिसोर्सेज वहाँ पे मिल नहीं रहे थे, ठीक है। तो उसकी वजह से क्या हो रहा है, जैसे एग्जाम्पल ले सकते हैं हम टेलीकम्युनिकेशन है। टेलीकम्युनिकेशन क्या क्या था नाइनटीन नाइन्टी तक जो सिर्फ गवर्नमेंट की वहाँ पर मोनोपोली थी, सिर्फ गवर्नमेंट ही वहाँ पे टेलीकम्युनिकेशन जो आपका टेलीकॉम सर्विस है उसको कंट्रोल कर रही है। तो उससे क्या हो रहा है ना तो वहाँ पे कोई इंक्रीज हो रहा है, सिर्फ लिमिटेड का सा ही वहाँ पे इंक्रीज था, जैसा पहले वैसे ही चल रहा था, वहाँ पे कोई इंक्रीज नहीं हो रहा, ठीक है, क्योंकि मोनोपोली है, गवर्नमेंट की मोनोपोली है, गवर्नमेंट क्यों मीन्स गवर्नमेंट वहाँ पे इतना ग्रो उन्होंने यहाँ पे नहीं किया, ठीक है। लेकिन आज की डेट में हम देखते हैं तो टेलीकम्युनिकेशन कहाँ तक पहुँच चुका है, क्यों, क्योंकि वहाँ पे क्या हुआ, प्राइवेटाइजेशन हुई है, ठीक है, मीन्स वहाँ पे गवर्नमेंट की मोनोपोली अब उसको नहीं रहा। तो सेकंड पॉइंट क्या है आपका, lack of competition. Lack of competition means क्या है कि वहाँ पे हमारे पास अब कंपटीशन नहीं है, मीन्स अब हम इंपोर्ट्स तो वहाँ बंद कर दिए, मीन्स खुद की इंडस्ट्री है, खुद ही हम बना रहे हैं, खुद ही वहाँ पे उसको सेल कर रहे हैं। तो अगर कोई कंपटीशन नहीं है तो वहाँ पे क्या होगा, कोई कंपटीशन नहीं है तो कोई ग्रोथ नहीं हो रही। ऐसे हम कह सकते हैं कि पहले जो नाइनटीन नाइन्टी तक कौन सी कार कार्स वहाँ पे चलती थी, एम्बेसडर थी जहाँ फिएट थी, उसके बाद अलावा कोई वहाँ पे कार नहीं थी। क्यों? क्योंकि वहाँ पे कोई कंपटीशन है, कंपटीशन नहीं है तो वहाँ पे कोई ग्रोथ नहीं है। ऐसे और एग्जाम्पल ले सकते हैं कि आज की डेट में कौन कौन सी कंपनी जैसे टेलीकम्युनिकेशन में लगा सकते हैं, एयरटेल है आपका आइडिया है, लेकिन इसको कम्पीट किसने किया, जियो ने कम्पीट किया। अब जियो कम्पीट करे तो वहाँ पे कितना बड़ा वहाँ पे ग्रोथ आया इंडिया में, ठीक है। तो हम इसकी एग्जांपल ले सकते हैं, जब तक कंपटीशन नहीं है तब तक कोई ग्रोथ वहाँ पे नहीं होगी, ठीक है। थर्ड पॉइंट क्या आपका, indiscriminate spread of public sector undertakings. देखिए वहाँ पे जो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स थी उसके पास क्या था, पूरी फुल अथॉरिटी थी, मीन्स हर सेक्टर में वो जा सकता था, किसी सेक्टर में भी अपनी इंडस्ट्री को वहाँ पे लगा सकता था। अब इनडिस्क्रिमिनेट स्प्रेड हो रहा है, मीन्स पब्लिक सेक्टर वहाँ पे इंडस्ट्री तो लगा रहा है, लेकिन जो स्प्रेड है, जो मीन्स जो ग्रोथ हो रही है वो इनडिस्क्रिमिनेट हो रही है। इन वो मीन्स पब्लिक सेक्टर अब इन इन सेक्टर में आ सकता है जहाँ पे उसकी ज़रूरत भी नहीं है। जैसे हम कह सकते हैं ब्रेड हो गया, शू हो गया, मीन्स जो इंडस्ट्री सिर्फ प्राइवेट सेक्टर के लिए थी अब वो पब्लिक सेक्टर उन इंडस्ट्री में भी आ चुकी थी। अब उन इंडस्ट्री में आ चुकी है तो जो प्राइवेट सेक्टर के लिए जो अपॉर्चुनिटी थी, जो इन्वेस्टमेंट थी, वो उनसे छीन ली गई चुकी है, ठीक है। मीन्स पब्लिक सेक्टर की जो इनडिस्क्रिमिनेट मीन्स बिना वजह वो घुस रहा है उन प्रोडक्ट्स में जहाँ पे उसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फोर्थ पॉइंट क्या है, पॉलिटिकल कंपल्शन।
तो यहाँ पे क्या है, कोई भी आपकी कंपनी है तो उसका शटडाउन का मीन्स क्या हो सकता है? शटडाउन का मतलब मतलब क्या हो सकता है? वहाँ पे कोई अच्छी ग्रोथ नहीं है, वहाँ पे इनएफिशिएंट यूज़ हो रहा है। लेकिन यहाँ पे क्या था, पॉलिटिकल पार्टीज़ का भी वहाँ पे मेन रोल प्ले किया। पॉलिटिकल पार्टी क्या थी, सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए सोचती थी, उनका वहाँ पे ग्रोथ में कोई लेना देना नहीं था। तो इसकी वजह से इनएफिशिएंट यूज़ हो रहा है, आपका लॉसेस में जा रही है इंडस्ट्री, तो उससे क्या हो रहा है, इसका बैड इम्पैक्ट पड़ रहा है। वहाँ पे कोई मोनोपोलीज हैं, कोई बाहर का उसका देख भी नहीं रहा, कोई कॉम्पिटिशन नहीं है, तो उससे क्या हो रहा है आपका, तो यहाँ पे हम क्या कह सकते हैं, जो आपका इंडस्ट्रियल सेक्टर है वो कम्प्लीटली एक्सप्लॉइट किया जाता है बाय द पॉलिटिकल पार्टीज और बाय द गवर्नमेंट. तो ये आपके कुछ बैड इम्पैक्ट्स थे आपके इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन स्ट्रेटजी के। देखते हैं इसके बारे में डिटेल में। सबसे पहले growth of inefficient public monopolies, means public monopolies की ग्रोथ इतनी बड़ी नहीं थी, मीन्स वो जिस सेक्टर में आ गया बस वैसे ही चल रहा है, जैसे वो स्लो डाउन से चल रहा है, चल तो ग्रोथ हो रही है, बस थोड़ी थोड़ी वहाँ पे ग्रोथ हो रही है। लैक ऑफ कॉम्पिटिशन, कोई कॉम्पिटिशन नहीं है, कोई ग्रोथ नहीं है, ठीक है। तो इनडिस्क्रिमिनेट स्प्रेड मीन्स अब उन सेक्टर्स में पब्लिक सेक्टर आ चुका है जहाँ पे उसकी ज़रूरत नहीं है। Political compulsion means political parties उसको क्या कर रही हैं, पूरी तरह से ख़त्म कर रही हैं, इनएफिशिएंट यूज़ हो रहा है, आपके लॉसेस हो रहे हैं, आपकी जो इंडस्ट्री है वहाँ पे पूरी नीचे को जा रही है। तो I hope all points are clear to you. If any doubt then tell me. Thanks. जय हिंद।